हेलो एवरीवन, मैं आनंद कुमार फिर से स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल Unnati Academy में। और आज जो हम लोग यहाँ पे चैप्टर का डिस्कशन करने वाले हैं, सॉल्यूशन देने वाले हैं, वो बायोलॉजी का पाचन और अवशोषण के बारे में बात कर रहे हैं। जब हम चैप्टर पाचन और अवशोषण के बारे में बात करते हैं तो एनसीईआरटी का ये सिक्सटीन चैप्टर जो है इसके बारे में हम बात करेंगे और इसका सॉल्यूशन देखेंगे कि एनसीईआरटी के अंदर इसका सॉल्यूशन क्या दिया हुआ है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है वो पहला क्वेश्चन क्या है कि सही उत्तर में छांटना है आंसर को, जिसमें पहला दिया हुआ है कि अमाशय रस में पाए जाते हैं। अमाशय रस का अगर बात करते हैं तो अमाशय के अंदर जब बात करते हैं तो हम जानते हैं कि अमाशय के अंदर तीन लेयर जो होते हैं वो तीन लेयर से जठर रस निकलता है। कौन सा रस निकलता है दोस्तों? तो जठर रस निकलता है। और ये जठर रस जो होते हैं वो तीन चीज़ तीन चीज़ के रस होते हैं, जिसके अंदर पहला ऑप्शन हमारे पास है पेप्सिन, लाइपेज और रेनिन। पेप्सिन, लाइपेज और रेनिन, ये मेरा पहला ऑप्शन है। दूसरा है ट्रिप्सिन, लाइपेज और रेनिन। देखिए आपको समझना होगा कि जब बात हम ट्रिप्सिन का करते हैं और ट्रिप्सिन जो होता है वो किससे दोस्तों निकलता है तो अग्नाशय से निकलता है। और जब अग्नाशय से निकलता है, पेनक्रियाज से बताया जाता है कि निकलता है, तो उसका मतलब कहीं ना कहीं ये आंसर जो होगा वो हमारा गलत होगा। मेरा आंसर जो होगा वो पहला आंसर होगा पेप्सिन, लाइपेज और रेनिन जो होते हैं दोस्तों वो हमारे कहाँ से, अमाशय से निकलता है। दूसरा क्वेश्चन का बात करते हैं तो दूसरा क्वेश्चन है सक्कस एंट्रिकस नाम दिया गया है। सक्कस एंट्रिकस का जब बात करते हैं दोस्तों तो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है आंत रस के बारे में दोस्तों। किसके बारे में? आंत रस के बारे में, आंत के बारे में बात की जाती है। तो ये इसका नाम किससे किससे मिलके दिया गया है? तो बोला गया है कि इलियम और बड़ी आंत के संधि स्थल जो होते हैं उसको जहाँ पर बताया जाता है कि एक अवशेषी अंग जो दोस्तों वो पाया जाता है, तो हम उसको सक्कस एंट्रस कभी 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 नहीं बोल सकते हैं। बताया जाता है आंतरिक रस, आंतरिक यानी आंत से निकलने वाले जो रस होते हैं दोस्तों उसके बारे में यहाँ पे बात किया गया। तीसरा बोला गया कि आहार नाल में सूजन के लिए नहीं दोस्तों, ये गलत आंसर है। पेरसेसिक यानी अपेंडिक्स के लिए दोस्तों ये भी गलत आंसर है। आपका आंसर जो जाएगा वो आंत रस जाएगा। और ये आंत रस जो होते हैं दोस्तों वो हमारे भोजन के पाचन के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होती है छोटी आंत के अंदर, तो उसके बारे में यहाँ पे बात किया गया है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, ये भी इजी क्वेश्चन है और इसके अंदर स्तंभ ए स्तंभ बी को जो है स्तंभ एक और स्तंभ दो को मिलाना है दोस्तों। इसके अंदर जो पहला मेरे पास है उसको की बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन। ये बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन दोस्तों कहाँ से निकलता है? यकृत से निकलता है, लीवर से निकलता है दोस्तों, जिसके अंदर इसके बढ़ने से हम जानते हैं कि पीलिया जैसी रोग जो होती है वो इसी कारण निकलने से, ज़्यादा सिक्रेशन होने से और नियंत्रण होने से दोस्तों इससे बाहर निकलने का काम करता है। तो हम जानते हैं कि ये बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन का जब बात करते हैं तो दोस्तों ये किससे चला जाएगा? पीत से। किससे जाएगा? पित्त से। मंड स्टार्च का जल अपघटन, मंड स्टार्च का दोस्तों क्या कहते हैं, जल अपघटन का जब दोस्तों बात करते हैं तो ये किसके कारण होता है? मंड का जो होता है वो अमाइलेज से होता है दोस्तों। किससे होता है? अमाइलेज से। वसा का अगर दोस्तों बात करते हैं तो वसा का लाइपेज से होता है, ब्रेकडाउन करने का, वसा का वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में बदलने का काम करता है। और पेरोटिड ग्रंथि दोस्तों हम जानते हैं कि किससे, लार से। हमारे मुख के अंदर तीन ग्रंथि होती है जिसमें एक पेरोटिड ग्रंथि भी दोस्तों होता है। तो इस तरह से इसका आंसर ये चला जाएगा। अब अगला क्वेश्चन हमारे पास है, संक्षेप में उत्तर दे। पहला है कौन चीज कि अंकुरन भिलाई जो छोटी आंत के अंदर होती है अमाशय में क्यों नहीं होती है? दोस्तों हम जानते हैं कि अंकुरन जो छोटी आंत में होती है तो अंकुरन से वहाँ पे भोजन का अवशोषण होता है, रक्त कोशिकाएं उसके अंदर पाई जाती है। दोस्तों अंकुरन में क्या पाई जाती है? रक्त कोशिकाएं पाई जाती है और एक बड़ी लसिका भी वहाँ पे पाया जाता है जिसको हम लैक्टियल के नाम से दोस्तों जानते हैं, जहाँ पे प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट और वसा का अंतिम रूप में दोस्तों क्या किया जाता है? अवशोषण करवाया जाता है, वहाँ पे पाचन होता है और उस आंत के उस भिलाई के दोस्तों किसके द्वारा? भिलाई के द्वारा, अंकुरन के द्वारा दोस्तों उसको क्या कर लिया जाता है? तो अवशोषित कर लिया जाता है। अगला क्वेश्चन इसके अंदर है कि पेप्सिनोजेन अपने सक्रिय रूप में कैसे परिवर्तित होते हैं? तो दोस्तों हम जानते हैं कि पेप्सिनोजेन जो होते हैं वो एक एंजाइम, वो एक प्रो एंजाइम होते हैं जो किस में पाया जाता है? इनएक्टिव असक्रिय रूप में होता है दोस्तों। किस में होता है? इनएक्टिव रूप में होता है, सक्रिय, लेकिन उसके ऊपर काम करता है एचसीएल काम करता है दोस्तों। किस पे? तो जब इस चीज़ को लीजिए हम और बेहतर ढंग से हम समझा देते हैं कि पेप्सिनोजेन को किसको, पेप्सिनोजेन के ऊपर दोस्तों कौन काम करता है? एचसीएल काम करता है दोस्तों। तो उसको किस में कन्वर्ट कर देता है? पेप्सिन में कन्वर्ट करता है दोस्तों। और पेप्सिन जो होता है वो क्या होता है? एक्टिव स्टेज में होता है दोस्तों। और वो पेप, पेप्सिन जो एक्टिव होकर किस पे काम करता है दोस्तों? तो प्रोटीन के ऊपर काम करके उसको पेप्टोड्स और डाइपेप्टाइड्स में तोड़ने का काम करता है। फिर बोला गया कि आहार नाल की दीवार में के मूल स्तर यानी लेयर जो होता है वो क्या होता है दोस्तों? हम जानते हैं कि उसका क्या गो लेयर, चार गो लेयर दोस्तों पाया जाता है, जिसमें एगो होता है सिरोसा, मस्कुलरिस, सबम्यूकोसा और म्यूकोसा। म्यूकोसा जो होता है दोस्तों वो अंतिम वाला होता है। इस प्रकार से कुछ उसके अंदर एनसीईआरटी में दोस्तों फिगर दिया हुआ जिसमें चार गो लेयर से ये मिलके बने होते हैं। आहारनाल की भित्ति क्या गो स्तर से? चार गो स्तर से बनी होती है, जो कि सबसे ऊपर वाला सिरोसा, उसके अंदर सब म्यूकोसा, मस्कुलरिस और सब म्यूकोसा और म्यूकोसा में देखने को मिलता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है वसा के पाचन में पित्त कैसे मदद करता है? किसके पाचन में दोस्तों? वसा के पाचन में पित्त जो होता है इमल्सिफिकेशन की बात की जा रही है, तोड़ने की बात की जाती है, तो कहते हैं कि पित्त वसा का इमल्सीकरण करवा देता है और यह लाइपेज की सक्रिया को भी बढ़ाने का काम करता है, जो वसा का पाचन पित्त के सहायता से करता है। और वसा के अंदर यह डैम और मोनोग्लिसराइड के अंदर दोस्तों क्या करते हैं? ब्रेकडाउन करते हैं दोस्तों। दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारे पास है कौन सी कि प्रोटीन के पाचन में, किसके पाचन में? प्रोटीन के पाचन में दोस्तों हमारे अग्नाशय से पेनक्रियाज से जो रस निकलता है उस अग्नाशय रस पेनक्रियाज रस का क्या भूमिका है दोस्तों, उसके बारे में यहाँ पे हमें स्पष्ट करना है। जब इसके बारे में बात कर रहे हैं तो देखिए क्या बताया जाता है कि हमारे उस पेनक्रिएटिक रस जो होती है दोस्तों वो कैसा नेचर का होता है? क्षारीय नेचर का होता है, क्योंकि अमाशय के अंदर एसिडिक नेचर होता है, तो ये क्षारीय नेचर होता है जिसमें लगभग अंठानवे प्रतिशत पानी होते हैं, शेष लवण तथा उसके प्रकार, उसके अनेक प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं उस पेनक्रिएटिक जूस के अंदर, रस के अंदर। और इसका पीएच मान जो होता है वो सात पॉइंट पाँच से आठ पॉइंट तीन तक होता है दोस्तों। और इसे पूर्ण पाचक रस के नाम से जानते हैं, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट को पचाने के लिए, वसा को पचाने के लिए, प्रोटीन को बचाने के लिए जिस एंजाइम की जरूरत होती है वो सारा का सारा इसमें पाया जाता है। और इसके अंदर जो एंजाइम पाया जाता है दोस्तों वो है ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन। ये क्या करते हैं दोस्तों, तो ये निष्क्रिय ट्रिप्सिनोजेन तथा काइमोट्रिप्सिनोजिन के ऊपर स्रावित होकर कार्य करता है। और आंतरीय रस जो होते हैं दोस्तों जिसे एंट्रोकाइनेज एंजाइम कहते हैं उसको भी सक्रिय अवस्था में बदलने का काम करता है। ये प्रोटीन का पाचन करके मध्यकर्म की प्रोटीन्स तथा अमीनो अम्ल को बनाने में भी क्या करता है दोस्तों, मदद करता है। जिस प्रकार से यहाँ पर दिया हुआ है कि दोस्तों कि ट्रिप्सिनोजेन के ऊपर एंट्रोकाइनेज काम करके ट्रिप्सिन में बदलता है, कीमोट्रिप्सिनोजेन के अंदर अंतररस पे काम करके ये केमोट्रिप्सिनोजेन के अंदर बदलता है, जिस पे ट्रिप्सिन काम करता है। प्रोटीन के ऊपर ट्रिप्सिन काम करके इसमें पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टाइड्स में बदलता है, पॉलीपेप्टाइड्स के ऊपर काइमोट्रिप्सिन काम करके अमीनो अम्ल में बदलता है। उसी प्रकार से कार्बोक्सी पेप्टाइडेज होते हैं, न्यूक्लियेज भी होते हैं जो वहाँ पे पाए जाते हैं और वो भी कार्य करते हैं सक्रिय रूप से। अगला क्वेश्चन है कि अमाशय में प्रोटीन के पाचन की क्रिया का वर्णन कीजिए। तो दोस्तों अभी हम आपको बताए थे कि वहाँ पे एचसीएल जो होती है वो एक एंजाइम की तरह भी कार्य करता है दोस्तों, जो कि जठर रस से क्या होता है, सिक्रेशन होता है और वहाँ का पीएच कितना होता है दोस्तों, एक से लेके एक पॉइंट पाँच तक दोस्तों उसका पीएच होता है, जिसमें कि निन्यानवे परसेंट जल होता है, जीरो पॉइंट पाँच परसेंट एच एंजाइम होते हैं। कहते हैं कि उसमें अगर बात करें तो प्रोपेप्सिनोजेन, प्रोनेन और गैस्ट्रिक लाइपेज जैसे एंजाइम वहाँ पे पाया जाता है और ये पेप्सिनोजेन ही एच सी एल की उपस्थिति में सक्रिय होता है। दोस्तों हम बताएँ कि इस प्रोटीन्स के ऊपर पेप्सिन कम करके पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टाइड्स में बदलता है और केसिन जो होता है दूध के अंदर उसके ऊपर रेनिन कम करके पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टाइड्स में भी उसको बदलने का काम करता है दोस्तों। लेकिन उससे पहले पेप्सिनोजेन को एचसीएल जो होता है बदलता है पेप्सिन के अंदर। अब मनुष्य का दांत सूत्र के बारे में जब दोस्तों बात करते हैं तो हम जानते हैं कि इक्कीस तेईस बटे इक्कीस तेईस होता है, जिसको गुना करेंगे दो से तो बत्तीस टोटल नंबर होता है, जिसमें हम जानते हैं कि इंसाइजर होता है, कैनाइन होता है, प्रीमोलर होता है और मोलर, चार प्रकार के दांत जो होते हैं वो हमारे मुख के अंदर होते हैं। और दांत के टाइप के हिसाब से हमें डायफाडोंट और थिकोडोंट के नाम से भी हम इसको जानने का काम करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, पीत रस में कोई पाचक एंजाइम नहीं होता फिर भी पाचन के लिए महत्वपूर्ण है क्यों? क्योंकि पीत के अंदर जिस बाइल का बात करते हैं वो हमारे यकृत से स्रावित होते हैं और इसमें कोई एंजाइम नहीं होते हैं। लेकिन अकार्बनिक और कार्बनिक लवण, पीत वर्णक, कोलेस्ट्रॉल और लेसिथिन नमक आदि भी चीज़ जो है तो इसके अंदर हमें देखने को मिलता है। कहते हैं कि आमाशय से आई अम्लीय लुगदी कायम जो होता है जो पेट के अंदर बनता है उसके पतली क्षारीय चाइल में बदलने में मदद करता है और इसमें अग्नाशय एंजाइम भोजन का पाचन करता है। दूसरा बोल रहा है कि वसा का इमल्सीकरण वसा को तोड़ने का काम करता है, इमल्सीकृत वसा को लाइपेज एंजाइम के द्वारा आसानी से पचाने का काम होता है। तीसरा बोला जाता है कि कार्बनिक लवण वसा के पाचन में सहायता होता है। और चौथा होता है हानिकारक जीवाणु को नष्ट करने के लिए भी भोजन को सड़ाने से बचाने का काम भी इसके द्वारा ही होता है। अगला क्वेश्चन आठ नंबर का क्वेश्चन जब करते हैं तो देखिए क्या बताया गया है कि पाचन में कीमोट्रिप्सिनोजन की भूमिका वर्णित करे जिससे ग्रंथि से यह स्रावित होता है, उस इस श्रेणी के दो अन्य एंजाइम कौन से हैं। जब हम काइमोट्रिप्सिनोजेन के बारे में बात करते हैं तो जानते हैं कि ये प्रोटीन के पाचक एंजाइम है। किसके दोस्तों? प्रोटीन के पाचक एंजाइम होते हैं जो कि निष्क्रिय अवस्था में रहते हैं, लेकिन काइमोट्रिप्सिनोजेन के रूप में ये स्रावित होते हैं। इस आंतरीय रस के उपस्थित एंट्रोकाइनेज एंजाइम की उपस्थिति में सक्रिय काइमोट्रिप्सिन में इसको क्या करने का काम करता है दोस्तों, बदलने का काम करता है। आगे है कि यह प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड तथा पेप्टोन्स में बदलता है। किसमें?
प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड्स और पेप्टॉन्स में ये कैमोट्रिप्सिन दोस्तों यहाँ पे दिया गया है, उसमें बदलने का काम करता है। अगला है कि अग्नाशय में स्रावित अन्य प्रोटीन पाचक एंजाइम निम्नलिखित है, ट्रिप्सिनोजिन, कार्बोक्सीपेप्टाइड, न्यूक्लियोपेप्टाइड और ऊपर में भी लिखा हुआ है, उससे कोई ज़्यादा टेंशन नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि पॉलीसेकेराइड तथा डाइसेकेराइड का पाचन कैसे होता है। पॉली तथा डाइसेकेराइड का अगर पाचन के बारे में बात करते हैं तो कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन हम जानते हैं कि मुख गुहा से आरंभ होता है और 30 परसेंट लगभग वहीं पे पचता है। भोजन में लार मिलती है और लार का पीएच मान जो होता है सिक्स पॉइंट एट होता है। यह भोजन को चिकना तथा निगलने के योग्य बनाती है और लार में टैलिन की एंजाइम होते हैं जो स्टार्च या पॉलीसेकेराइड या डाइसेकेराइड माल्टोज में दोस्तों उसको क्या करने का काम करता है, बदलता है। तो स्टार्च के ऊपर टैलिन काम करता है और उसको स्टार्च को माल्टोज के अंदर बदलने का काम करता है। आमाशय में कार्बोहाइड्रेट का पाचन नहीं होता और अग्नाशय रस में अमाइलेज एंजाइम होते हैं, ये स्टार्च और पॉलीसेकेराइड को डाइसेकेराइड में बदलने का काम करता है। यहाँ पे दिया गया भी स्टार्च पॉलीसेकेराइड पे जल कम क्या, अमाइलेज और पीएच जो है सिक्स पॉइंट पाँच से आठ पॉइंट तीन होता है, डाइसेकेराइड के रूप में ये बदल देता है। उसी प्रकार से छोटी आंत के अंदर जो आंत रस होता है, सक्कस एंट्रिकस होते हैं, वो कार्बोहाइड्रेट पाचक एंजाइम निकलित रूप में पाए जाते हैं। माल्टोज होता है, माल्टोज के ऊपर माल्टेज कम करता है, लैक्टोज के ऊपर लैक्टेज कम करता है, सुक्रोज के ऊपर सुक्रेज कम करता है। माल्टोज के ऊपर माल्टेज कम करता है तो ग्लूकोज ग्लूकोज में बदलता है, लैक्टोज के ऊपर लैक्टेज कम करता है तो ग्लूकोज गैलेक्टोज में बदलता है, सुक्रोज के ऊपर सुक्रेज कम करता है तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज में बदल देता है। यहाँ पे आसानी से हम इसको आसानी से याद भी रख सकते हैं। जिस प्रकार का हमारे अंदर वो पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट के टाइप पाए जाते हैं, एंजाइम भी उसी टाइप के हम लोग के अंदर वहाँ पे देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है, यदि अमाशय में एच सी एल का स्राव नहीं होगा तो क्या होगा? अमाशय के अंदर अगर एच सी एल का स्राव नहीं होगा तो पेप्सिनोजन सक्रिय रूप से पेप्सिन में परिवर्तित होगे ही नहीं, और पेप्सिन को कार्य करने के लिए अम्लीय माध्यम नहीं मिलेगा, और एच सी एल भोज्य पदार्थ के रेशेदार पदार्थों को गलाता है और जीवाणु आदि को भी मारता है, तो वो काम हम लोग का एच सी एल के बिना संभव नहीं हो सकता। फिर अगला क्वेश्चन है कि आपके द्वारा खाए गए मक्खन का पाचन और उसके शरीर में अवशोषण कैसे होता है, विस्तार रूप से वर्णन कीजिए। मक्खन वसा है और इसका पाचन डेडोनम के पित्त रस की सहायता से होता है, क्योंकि इमल्सिफिकेशन की क्रिया वहीं पे होता है। वसा अम्ल तथा ग्लिसरॉल अघुलनशील होते हैं तो रक्त में ये अवशोषित नहीं किया जाते, इसलिए कि आंत्र के अंदर म्यूकोसा की छोटी गुलिकाओं के रूप में ये बदल जाते हैं, छोटे छोटे कण के अंदर ये बदलते हैं। उसके पश्चात उस पर प्रोटीन कवच चढ़ जाता है और यह जो छोटे छोटे कण होते हैं वसा के, उसको हम का, काइलोमाइक्रोन के नाम से, माइक्रोस के नाम से जानते हैं। इसका संवहन विलाई में उपस्थित लिम्फ वाहिका में होती है और लिम्फ वाहिका लैक्टियल्स जो होते हैं वो रक्त के द्वारा अवशोषित हो जाते हैं। इस तरह से इसका क्या होता है दोस्तों, पाचन होता है। अगला क्वेश्चन है कि आहारनाल के विभिन्न भागों में प्रोटीन के पाचन के मुख्य चरणों में विस्तार विस्तृत से जानकारी लीजिए। तो सर्वप्रथम प्रोटीन का पाचन आमाशय में दो प्रोटोलेटिड प्रो सॉरी प्रो प्रोटियोलेटिक विकारों के द्वारा होता है। पहला पेप्सिन अमाशय के द्वारा स्रावित होता है, ट्रिप्सिन अग्नाशय के द्वारा स्रावित होते हैं। अमाशय में प्रोटीन का पाचन पेप्सिन अम्लीय माध्यम पीएच एक पॉइंट आठ पे एक्टिव होते हैं और रेनिन केवल छोटे बच्चों के अमाशय में दूध में प्रोटीन को पचाने के लिए जरूरी मिलता है। जबकि अगर आंत के अंदर का बात करते हैं तो प्रोटीन का पाचन अग्नाशय रस में ट्रिप्सिनोजन मिलता है जो एंट्रोकाइनेज के द्वारा सक्रिय ट्रिप्सिन में परिवर्तित होता है और ट्रिप्सिन क्षारीय मीडियम में सक्रिय होता है। प्रोटीन का बात करते हैं उसमें काइमोट्रिप्सिन काम करके अमीनो अम्ल में बदलता है और डाइपेप्टाइड का बात करते हैं तो डाइपेप्टाइडेज इसको अमीनो अम्ल में बदलने का काम करता है। जबकि अगला क्वेश्चन हमारे पास है थिकोडोंट और डायफोडोंट शब्दों का व्याख्या करें। तो जब जबड़ों के अंदर गड्ढे दांत धसे दांत होते हैं ना तो उसको हम कहते हैं थिकोडोंट। लेकिन अगर दांत दो बार जब आता है हमारे जीवन काल के अंदर तो हम उसको बोलते हैं डायफोडोंट। प्रथम दांत अस्थायी होते हैं, क्षीर जिसको क्षीर दांत भी कहते हैं, जो चौदह वर्ष की अवस्था तक टूट जाते हैं और इसके स्थान पर दूसरी बार जो दांत आती है वो कौन सी बोलते हैं परमानेंट टीथ होते हैं, जो हमारे जिया जवानी काल तक जो होते हैं वो मौजूद रहते हैं। अब बताया जाता है कि विभिन्न प्रकार के दांतों के नाम लिखे और वयस्क मनुष्य के अंदर दांतों की संख्या बताए। तो हम जानते हैं कि चार टाइप के दांत होते हैं, कृतंक, रदनक, अक्षवर्णक, चवर्णक, यानी इंसाइजर, कैनाइन, प्रीमोलर और मोलर। इनकी संख्या दो होती है, इनकी संख्या एक होती है, इसकी संख्या दो होती है, इनकी संख्या एक होती है, तो इक्कीस तेईस बटा इक्कीस तेईस, यानी ये हमारे जबड़ा का एक भाग है और ये जबड़ा का एक भाग है। ऐसा ऐसा हमारे पास दो और ऐसा ऐसा भी दो होता है, तब जाके हमारे पास आठ और आठ, फिर उसको दो से गुना करते हैं तो टोटल ऊपर नीचे बत्तीस होते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे पास भयानक क्वेश्चन एनसीईआरटी में नहीं दिया गया है, इसलिए कि ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है कि यकृत के कार्य को लिखे। यकृत का जब कार्य के बारे में बोलते हैं तो लगभग 10 से 12 कार्य जो होते हैं वो हमारे यकृत के द्वारा दिए जाते हैं, जिसमें पहला कार्य है यकृत से पित्त रस का स्रावित होता है, जिसमें अकार्बनिक कार्बनिक लवण होते हैं जैसे sodium chloride, sodium bicarbonate, sodium glycolate, sodium taurocholate आदि पाए जाते हैं और ये कोलेस्ट्रॉल को घुलनशील बनाए रखते हैं। पीत रस में हीमोग्लोबिन के विखंडन से बने पीत वर्णक बाइल पिगमेंट पाए जाते हैं जो कि बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन होते हैं। यकृत कोशिकाएं रुधिर में जब बिलीरुबिन की ग्रहण नहीं कर पाती तो ये शरीर में जमा होने लगता है, जिससे एक बीमारी होने लगती है, कौन सी? जॉन्डिस। यहाँ पे जॉन्डिस के बारे में भी व्याख्या किया गया है, इस चीज़ को बेहतर ढंग से समझिएगा कि बिलीरुबिन की जब आ, हमारे बॉडी के अंदर अधिक मात्रा होने लगता है तो इस टाइप से ये होते हैं। फिर आगे है कि पीत रस अंतरा आंत्रक्रम कुंचन गतियों को बढ़ाता है ताकि पाचक रस कायम में भली भली भांति मिल पाए बेहतर ढंग से। पीत रस कायम के अम्लीय प्रभाव को समाप्त करके कायल चाइल की क्षारीय बनाता है, जिससे अग्नाशय तथा आंतरिक रसों को भोजन का प्रतिक्रिया पर प्रतिक्रिया हो सके। पांचवा है कि पीत लवण कायम के हानिकारक जीवाणुओं को नष्ट करके कायम को सड़ने से भी बचाने का काम करता है। छठा क्वेश्चन है कि पीत रस में कार्बनिक लवण वसाओं के धरातल तनाव सरफेस टेंशन को कम करता है, जिससे सूक्ष्म छोटे छोटे तो वो जो कण होते हैं वो तोड़ते हैं और जल के साथ मिलकर इमल्सन या पायस के रूप में बनाने का काम करता है। इसी क्रिया को इमल्सिफिकेशन कहते हैं। सतमा है कि पित्त लवणों के कारण वसा पाचक एंजाइम सक्रिय होते हैं। आठवां, वसा में घुलनशील विटामिन एडेक जो है उसके अवशोषण के लिए पित्त लवण का आवश्यकता होता है। नौवां, पित्त के द्वारा विषाक्त पदार्थ यानी अनावश्यक कोलेस्ट्रॉल आदि का परित्याग भी परित्याग यानी निकाला जाता है। दसवां, यकृत में विषैले पदार्थ का विषय डिटॉक्सिफिकेशन होता है। ग्यारहवां, यकृत में मृत लाल रुधिर कणिकाओं का विघटन होता है। बारहवां, यकृत अमोनिया को यूरिया में बदलने का भी काम इसी के द्वारा होता है। यकृत कोशिकाएं के अंदर हिपेरिन का स्राव करती है, रक्त वाहिनियों में रक्त को थक्का बनाने से रोकने का काम करता है। अगला, यकृत में प्लाज्मा प्रोटीन जैसे एल्ब्यूमिन्स, ग्लोब्यूमिन्स, प्रोथ्रोम्बिन्स, फाइब्रिनोजन आदि यकृत के प्लाज्मा प्रोटीन्स होते हैं, जो कि कहते हैं कि फाइब्रिनोजन जो होता है वो रक्त को थक्का बनाने में सहायक होता है, जब हम लोग के ब्लड जो बाहर निकलने लगता है उस समय। यकृत आवश्यक से अधिक ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में बदलकर संचित करने का काम करता है। आवश्यक पड़ने पर यकृत प्रोटीन्स और वसा के ग्लूकोज का भी निर्माण करता है। यकृत कोशिकाएं विटामिन ए, डी, लोहे, तांबा आदि का संचय करता है और यकृत के कुप्फर कोशिकाएं जो होता है उस यकृत के अंदर जीवाणु हानिकारक पदार्थ को भक्षण करके शरीर में सुरक्षित प्रदान करने का काम करता है। तो ये सारे जो आपको पॉइंट था, ये पॉइंट हमारे यकृत के द्वारा हमारे शरीर को क्या करने का, सुरक्षित प्रदान करने का काम और यकृत का कार्य होता है। दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद। हम आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको एनसीईआरटी के सोल्यूशन करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगी।